नमस्कार, आज हम कैदी और kokila इस कविता की व्याख्या कर रहे हैं। इस कविता में कवि ने यह कविता उस समय लिखी है जब हमारा देश ब्रिटिश शासन के अधीन गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। जब हम आज़ाद नहीं थे तब का वर्णन इस कविता में किया गया है। कवि एक स्वतंत्रता सेनानी थे, यानी जिन्होंने स्वतंत्रता के लिए कई बार जो जेल गए थे। जेल में जाने के पश्चात उन्होंने इस बात का पता लगाया कि स्वतंत्रता सेनानियों के साथ अंग्रेजों के द्वारा जेल में कैसा व्यवहार किया जाता है और एक कोयल का भी इसमें वर्णन करते हैं। कवि हमें जेल में मिल रही यातनाओं के बारे में बताते हैं, दुख तकलीफ़ों के बारे में बताते हैं कि जहाँ पर चोर डाकुओं को रखा जाता है वहाँ उन्हें रखा गया है और उन्हें भरपेट खाना भी नहीं दिया जा सकता। यहाँ पर वो रो भी नहीं सकते हैं और सो भी नहीं सकते हैं। जेल में उन्हें बेड़ियाँ और हथकड़ियाँ, बेड़ियाँ होती हैं पाँव में पहने जाने वाली एक बेल की तरह की जंजीर होती है जो पाँव में पहना दी जाती है और हथकड़ियाँ भी पहनाई जाती हैं। जेल में ना तो उन्हें जीने दिया जाता है ना ही मरने दिया जाता है। तो जो पहला पैराग्राफ है उसमें क्या गाती हो, क्यों रह रह जाती हो, इस वाले पैराग्राफ में कवि ने कारागार यानी जेल में बंद स्वतंत्रता सेनानियों की पीड़ा को दर्शाया है। जब कवि रात के घोर अंधेरे में जेल में एक कोयल को गाते हुए सुनते हैं तब उनके मन में कई प्रकार के भाव आते हैं और कई सवाल उत्पन्न होते हैं, प्रश्न उत्पन्न होते हैं और उन्हें ऐसा प्रतीत होता है कि कोयल उनके लिए कोई प्रेरणा से भरा हुआ संदेश लेकर के आई है। कवि अपने मन में कई सारे सवाल होते हैं तो कोयल से कहते हैं कि तुम क्या गा रही हो और बीच में रुक क्यों जाती हो। कवि कोयल से कहते हैं कि हे कोयल, जरा तुम बताओ तो कि मेरे लिए क्या संदेश लेकर के आई हो। यदि किसी प्रकार का संदेश लेकर के तुम हमारे लिए आई हो तो उसे कहते हुए तुम बार-बार चुप क्यों हो जाती हो और तुम्हें यह संदेशा कहाँ से मिला है। सेकेंड पैराग्राफ में ऊंची काली दीवारों के घेरे में, डाकू चोरों बटमारों के डेरे में, इन लाइंस में कवि कहता है कि अंग्रेजों के द्वारा किए गए अत्याचार और उनके काले कारनामों को जनता के सामने बताता है वह कि पराधीन भारत में जेल में बंद स्वतंत्रता सेनानी और उनके ऊपर जो अत्याचार हो रहे थे, उनकी दयनीय स्थिति बन गई थी, काफ़ी दया की जो स्थिति है वह उनकी हो गई थी। और उसी का वर्णन करके कहते हैं कि जेल के अंधेरे में काली काली ऊँची ऊँची दीवारें हैं और डाकू चोर उचक्कों के साथ उन्हें रखा जाता है। उनका कोई भी मान सम्मान नहीं है, उन्हें केवल थोड़ा सा खाना दिया जाता है, बस वो जिंदा रह जाए इतना भर ही खाना उन्हें दिया जाता है और उन्हें मरने भी नहीं दिया जाता, तड़पा तड़पा कर उन्हें जिंदा रखा जाता है। उनकी सारी स्वतंत्रता उनसे छीन ली गई है और उनके ऊपर हमेशा एक पहरा रखा जाता है। अंग्रेज शासन काफ़ी अन्याय कर रहा है और अंग्रेज़ों के शासनकाल में स्वतंत्रता सेनानियों को बिल्कुल अंधेरे में रखा जाता है। और यही वह कोयल को पूछ रहे हैं कि तुम क्या संदेशा लेकर के आई हो। एक नेक्स्ट जो हमारा पैराग्राफ है उसमें क्यों हुक पड़ी वेदना बोझ वाली सी, इन लाइंस में कवि कोयल के द्वारा अपने मन में जो उसके आवाज़ में दर्द है उसे महसूस कर रहे हैं कि शायद कोयल को भी उनके दुखों का पता लग गया है और ऐसा लगता है कि कोयल ने अंग्रेज सरकार के द्वारा किए जाने वाले अत्याचार को समझ लिया है, इसलिए उसकी आवाज़ में भी एक दर्द है, वेदना है। वेदना किसे कहते हैं? दर्द को कहा जाता है। कवि कहता है कि कोयल के दर्द की हुक शामिल है और कवि के अनुसार कोयल अपनी वेदना सुनाना चाहती है, यानी कि उसको भी पता चल गया है और वह अपनी दुख तकलीफ को बताना चाहती है। इसलिए कवि कोयल से पूछ रहे हैं कि तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा क्या लुट गया है और तुम्हारे गले से ऐसी हुक भरी आवाज़ क्यों आ रही है, दर्द भरी आवाज़ क्यों आ रही है। और कवि कहता है कि कोयल की आवाज़ तो बड़ी मधुर होती है जिससे सुनकर के लोग खुश होते हैं, लेकिन यहाँ पर उसकी आवाज़ में दुख है और कोयल की व्याकुलता का वह कारण पूछ रहा है कि तुम दुखी क्यों हो, क्या हुई बावली, क्या तुम पागल हो गई हो। कवि कहता है कि क्या तुम हमारा दुख देख करके यहाँ परेशान हो गई हो, पागल हो गई हो और तुम इस तरह से आधी रात में चीख क्यों रही हो, क्या तुमने कोई जंगल में लगी हुई आग देख ली है। यानी कि यहाँ पर आग से तात्पर्य क्या है कि अंग्रेज सरकार जो यातना दे रही थी वहाँ के कैदियों को, उनकी तुलना कवि ने आग से की है और उन्हें ऐसा लग रहा है कि कोयल ने अंग्रेजी सरकार की हैवानियत को पहचान लिया है, इसलिए वह चीख चीख कर गाना गा रही है।
पांचवें पैराग्राफ में कवि कहता है कि क्या देख न सकती जंजीरों का गहना, हथकड़ियाँ क्यों यह ब्रिटिश राज का गहना। कहता है कि कोयल उसे जंजीरों में बंधा हुआ देखकर चीख पड़ी है और कह रहा है कि क्या आप हमें इस प्रकार की जंजीरों में लिपटा हुआ नहीं देख सकते हो? अरे यह तो एक गहना है जो हमें अंग्रेजी सरकार ने दिया है। अब तो कोहलू के चलने की आवाज़ भी हमारे जीवन का प्रेरणा गीत बन गई है। दिन भर इस पत्थर को तोड़ते तोड़ते हम उन सभी पत्थरों पर अपनी अंगुलियों से भारत की स्वतंत्रता के गीत लिख रहे हैं और पेट पर रस्सी बांध करके कोहलू चला रहे हैं। कोहलू क्या होता है? जिसमें जिस हाथ से बने हुए एक यंत्र होता है जिसमें तेल निकाला जाता है। और ब्रिटिश सरकार क्या करती थी, कैदियों को कोहलू में लगा देती थी। बैल जो है वो उसे रखा जाता है कोहलू में चलाने के लिए, लेकिन यहाँ पर कैदियों को यातना देने के लिए लगा दिया जाता था। कवि कहता है कि हम इतनी यातनाएं सह चुके हैं, इतनी भूख सह चुके हैं, फिर भी अंग्रेजों के सामने झुक नहीं रहे हैं। और यही कारण है कि हमारे अंदर यातनाएं सहने के लिए बल आ गया है और तुम्हें ये बात समझ में आ गई है और ये बात पता चल गई है, इसलिए तुम मुझे अब सांत्वना देने आई हो। और तुम्हारे इस स्वर ने, जो तुम्हारी हुक है, इसने मेरे पे गजब ढा दिया है और मेरे मन को व्याकुल कर दिया है। इसके बाद एक पैराग्राफ आता है कि इस शांत समय में अंधकार को बेध रो रही क्यों हो। कवि कहता है कि तुम आधी रात को क्यों रो रही हो और तुम बोलो कि हमारे अंदर जो अंग्रेजी भावना है, अंग्रेज सरकार है, उसके खिलाफ क्या तुम जगाना चाहती हो। इस तरह कवि ने जेल में कैद एक स्वतंत्रता सेनानी के मन की दशा का, उसके मन में क्या भाव आ रहे हैं, इन सब का वर्णन किया है। और कवि कहता है कि कोयल यह गीत गा करके भारत के लोगों में देश प्रेम की भावना को जगाना चाहती है। फिर वो कहता है कि काली तो रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली।
यानी कि कोयल को कहता है कि तेरा रंग भी काला है और शासन की करनी भी काली है। काले से यहाँ पर दुख और अशांति का प्रतीक दर्शाया गया है। कैदी के माध्यम से कवि यह कहना चाहता है कि तुम खुद भी काली हो और अंधेरी रात भी काली है। उसी प्रकार से अंग्रेजी सरकार की करतूत भी काली है और जेल की चार दीवारी के अंदर जो हवा चल रही है वह भी काली है। मैंने जो टोपी पहनी है वह भी काली है और जो कंबल ओढ़ता हूँ, यहाँ तक कि लोहे की जंजीरें भी काली हैं, यानी कि सब कुछ काला ही है। जेल में रहने के लिए हमें जो भी चीज़ें मिली हैं वो सब काली हैं। इस काले संकट सागर पर मरने की मदमाती कोकिल बोलो तो, अपने चमकीले गीतों को क्यों कर हो तैराती कोकिल बोलो तो। कवि कह रहा है कि हमारे भीतर ये सब अंधकार छाया हुआ है और हमने मरने की भी सोच ली है, तो यदि वह कोयल यही सोच रही है तो इसका कोई लाभ होने वाला नहीं है। कैदी कोयल से पूछ रहा है कि हे के कोयल, बताओ कि मेरी जो विपरीत परिस्थिति है उसमें आज़ादी की भावना को जगाने वाले गीत गा रही हो। तुझे मिली हरियाली डाली, मुझे नसीब कोठरी काली। फिर कहता है कि तुम तो स्वतंत्र हो, जबकि मैं यहाँ काली कोठरी में विचरण कर रहा हूँ, रह रहा हूँ। तुम तो अपनी पसंद का गीत गा सकते हो, लेकिन मैं तो यहाँ पर बिल्कुल छोटी सी एक कोठरी में रह रहा हूँ जिसके भीतर मेरे को जीवन बिताना है और अपनी इच्छा के अनुसार मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ। कोयल के मधुर गाने को सुन करके सभी लोग वाह वाह की तारीफ करते हैं। वहीं किसी कैदी के रोने पर कोई सुनता भी नहीं है और दोनों की स्थितियाँ जो हैं वो अलग-अलग हैं। परंतु फिर भी कोयल युद्ध का गीत क्यों गा रही है, ये सवाल वह पूछता है कि तुम्हें कौन सी दुख है, कौन सा तकलीफ है जो तुम इस तरह का गाना गा रही हो। इस हुकृति पर अपनी कृति से और कहो क्या कर दूँ। इन पंक्तियों में कवि ने कोयल और कैदी के अंदर जो उपस्थित स्वतंत्रता की प्रबल भावना है उसे दिखाया है। कोयल अपने जोशीले गीत के माध्यम से देशवासियों में जागृति उत्पन्न कर रही है और इन पंक्तियों में कैदी कोयल से पूछ रहा है कि कोयल, तुम मुझे बताओ कि मैं गांधी जी के द्वारा चला चलाए गए इस स्वतंत्रता संग्राम में किस तरह अपने प्राण झोंक दूं।
मैं तुम्हारे संगीत को सुनकर अपनी रचनाओं के द्वारा क्रांति की ज्वाला भड़काने वाली अग्नि तो पैदा कर रहा हूँ, लेकिन तुम मुझे बताओ कि मैं देश की आज़ादी के लिए और क्या कर रहा हूँ। यानी कि मैं अपनी जो हमारा देश है उसके लिए मैं सिर्फ जेल में आया हुआ हूँ और जेल में गाने लिख रहा हूँ। तो हे कोयल, तुम मुझे बताओ कि मैं आज़ादी के लिए और क्या करूँ। कोयल के यहाँ पर सुझाव वह माँगता है और कहता है कि प्राणों का आसव किसमें भर दूँ, कोकिल बोलो तो। कोयल से सवाल कर रहा है कि बताइए कोयल, मैं ऐसा क्या करूँ। तो यह हमारी कविता की व्याख्या है।